वेलकम टू आईस मास्टर आज हमारे साथ यह सी के रैंक वान बेनिट जैन हैं तो इनसे कुछ हम लोग प्रेपरेशन टिफ्स लेंगे आगे के लिए और इनका जर्णी कैसे स्पेशल रहा जिसकी वाज़े से वह रैंक वान ले आए उसके वाज़े से जानने कोसिस करेंगे तो कॉंग्रेशलेशन बेनिट कॉंग्रेशलेशन बहुत ही बढ़िया रैंक है मतलब वान तो एक ही होता है ठीक है वैसे अगर हम देखते हैं तो रैंक आज आएगा यह थोड़ा बहुत पता चल जाता है एक्जान के बाद लेकिन वान आएगा इतना कॉंपिटेंटली कह क्या है क्योंकि इस बर प्री की कट ओफ काफी कम गई है पर मेरे मार्क्स अराउंड 300 प्लस बन रहे हैं तो जो प्री में आपने बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा मार्क स्कोर कर लिया है ठीक है उसको फुदा बाकी लोगों को लिए मैक अप करना डिफिकल रहा हो रहा होगा तो प्री की तयारी कुछ चीजियों के पर खास फोकस दिया था अपने सर मैंने एक तो ओवरोल सब्जेट की कवरेज ध्यान रखी दी मैंने अगर टेखनिकल की बात करू तो कोई भी टॉपिक मैंने लिव नहीं किया था और मैंने मुल्टिपल रिविजिएंस और ज़्यादर फोकस किया था तो बेसिकली यह है कि सब्जेक्ट एसी में छोड़ना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता अगर हम सब्जेक्ट छोड़ते हैं कभी कभी हम लोग सोचते हैं कि कुछ कैल्कुलेटेड रिस्क लिए कि कुछ सब्जेक्ट छोड़ दें बट कभी- थोड़ा हुआ है उसमें से दस-दस-फंदर कोईसे ना जाएंगे तो यह ध्यान रखना है बच्चो कि सब्जेक्ट नहीं छोड़ेंगे हम लोग कोई भी सब्जेक्ट ना छूटे लाइट पर नहीं हो पा रहे है तो एकाद सब्जेक्ट हम सोच सकते हैं और उसमें फिर तो किसमें निलिए जैसे हमारे पास तुटल दस सब्जेक्ट हो गया इसको पढ़के को सफ्राइब करो करना जाधा यह उसमें कुछ महीं पढ़ पर इसको प्ढ़ला सैकी पैस करेंगे घ्रके चामलें तो बिनित के केस में बिनित का जो प्री का नमबर है काफी अच्छा नमबर है और ये सायद इनके लिए एड़ेट अड़ाज हो गया वो तो फैनली पता चले रहा जब नमबर आ जाएगा कि इसमें कितना नमबर रहा उसके वाद बिनित अच्छा कि रिवीजन मैंने बहुत जो कीसी किया अपने ऐसर मैंने पहले तो ये ध्यान रखा कि My एन पूराी ₹ यद्ध साल पूरा चाहए करने का भी टाई मिला ना कि सिर्फ मैंने लाष्ट के एक दो मेने में के तो रही जैक को आंने करना कि मेरा ये वेडर evi जब environment खतम होगा ना तब तक पहला दुसा chapter gap हो चुका होगा तो revision को last में नहीं रखना है कि subject खतम होने के बार revision करना है यह continuous process है कभी कई मैं बच्चों को यह भी suggest करता हूं कि एक subject को हमें से मत revise करो करते हैं लेकिन जब आपका पूरा subject खतम हो चुका है और आप रिवाइस करना है जो एरिया कमजूर है वहां से पिक कर रिवाइस करना है यह भी सर्मय करता था मैं multiple revisions एक दिन में multiple subject की रिविजन करता था जैसे इस तरह से क्या होता है कि हमारा हर जगा equally strong हो जाता है यह देखा होगा कि अगर हम कोई भी बुक पढ़ रहे हैं खासकर के टेक्निकल बुक तो स्टार्ट से करेंगे स्टार्ट में एंधू जादा रहता है एनर्जी जादा रहता है ठीक है दुसरी बार भी स्टार्ट से कर रहे हैं तो दुसरी बार एंड से कर लो या बीस से कर लो इसको फॉलो करो तो थोड़ा सा फायदा हो सकता है बाकि टेस्स का क्या रखा था तो उमने टेस्स कितना फ्रिक्वेंट ली दे रहे थे मेरे पेपर से अराउंड मैं ट्राय करता था कि मेरे को काफी ज़्यादा टाइम मिले टेस्स लगाने के लिए तो मैं अराउंड यसे की बात कुरूंड तो मैंने 20 से 25 फॉल यह टेस्स पेपर तक दे दिये थे वह भी ओफ्लाइं मोड में ठीक है मतलब जो इसा एक्जाम का मोड रहता है उसी सब्सक्राइब रहता है सब्जेक्टिव में विदित जैसे हम देखते हैं कि हमारा जो कवरेज है वो तो है ही ठीक जैसे खास करके कुछ सब्जेक्ट से हैं इन सब्जेक्ट का विड्ट भी बहुत ज्यादा है और इसे बहुत ज्यादा आता है तो इनकी लिए कोई स्पेसिल प्रिपरेशन खास करके अगर मैं बात करूँ जैसे आर्सिसी या श्टील उसमें डिजाइन के प्रेक्टिस करते थे कि ऐसे देखते थे कि हाँ यह यह को मैंने क्या करा था सर हर चीज के बीजानी स्टैफ होता है जैसे बीम डिजाइन करने का तो उसको में दिवार पे चिपका लिया था कि इसका डिजाइन इसी स्टैफ से FDA पढ़ लेता ता मेरा वो तारह से और उसके दो क्वेशन में हर तरह के डिजाइन के बना ले थे और सर थियोरी के लिए मैं लिपके नहीं देखता था मैं अपने मेरे एक दोस्त है उसकी ट्वंटीएट रेंक आई है सल तो उसके साथ मैं मलब ऑवर कॉल हम डिसकस कर लेते थे कि यह क्वेशन का मौश्ट प्रवेबल आ जो तुम से पॉण्ट चोड़ गया वहाँ का लिए खृण करना पौसिबल नहीं तुमट इंटर्व्विया कोई खास चीस तुमेरे साथ तुमको क्या रहा तुमको क्या लगा कि इंटर्व्य तुमारा अच्छा हुआ खड़ा हुआ या आइबरेज हुआ ऐसा कुछ सब्सक्राइब नहीं कुछ सब्जेक्ट हमारे एसी में नए एड हुए है खास करके जैसे अर्थक्रीक हो गिया तो यह सब्सक्राइब भी आपने पढ़ लिया थे पूरा तो यह सब्सक्राइब नहीं करने अपने अपने ट्वेल्थ उप्तरप्रदेश से कंप्लेट किया है उसके बाद मैंने आई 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 आटी पालग कर्ला से अपनी वीटेक इन सीविल इंजिनियरिंग कंप्लेट किया 2019 से 2023 सो जस्ट मैं आभी पास ओट हो कहा है उनकोल इससे और मेरा फर्स्टी एंट हैं कोई बच्चों के लिए इस बार जो आगे इस बार नहीं कर पाएं जो फिर आगे के त्यारी कर रहे हैं उनके लिए कोई टिप्स एं ट्रिक्स पर इन जनरल यह है कि अगर आप तीन चीजों पर ध्यान रखोगे पहला है कि अपना जो सेलेबस कंप्लीशन है दूसरा रिविजन जो कि हमको लाश्ट के लिए नहीं छोड़ना है साथ के साथ हमको रिवाइस करना है तीसरा टैस सीरीज अगर यह चीज आपने रिलिजियसली फॉलो करी इन मेंसे अगर कोई भी चीज ना छोड़ी तो आपका जो सेलेक्शन है वो पक्का है तो यह तीन पर मैंने सोचा था कि पेपर हो जाए उसके बाद देखेंगे जैसा हुआ पर तैयारी मैंने तो यहां से पहला पॉंट यह हो गया कि डिप्रेशन वाला फेज रेंकवान के साथ भी हो सकता है तो इसको अपसलूटली करेक्ट है यह ठीक है इसको तुम नॉर्मल मान के चलो दूसरा चीज यह डिसाइड मत करो कि तुम्हारा प्रिपरस सिंगे तुम्हारा ताइम की तुम्हारा चीज थि иbor कैशकम sonra कशहर करा कि अध несकोलय के दिने के बाद कि फिर आगे क्या धार है प्रेस्ति ट्यारी कषेंड ने वाला है यह हो जाएगा तो उसके में लिए बीच में कर दो या बीच में ड्रॉप मत कर दो कि सायद मेरा नहीं होगा पूरा एंड तक लगे रहो और उसके बाद देखना है कि हाँ फानली मेरा सेलेक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा है मिने तुम्हारा कुछ फैमली बेग्गराउंड के बारे में जैसे सपोर्ट कहां कहां से मिला तुमको कहां से तुमने इंस्परेशन लिया कि नहीं मुझे यह करना है तो सर मेरे फैमली में काफी लोग गवर्मेंट जो में हैं मेरे बड़े बहीया है कजन वह भी एस ओफिसर रहा तो वहां से मेरे को थोड़ा इंस्परेशन मिला और फैमली का सपोर्ट रहा फादर औ कि मेरे यह हो चुका है अभी नेक्स्ट में कुछ और एक्जाम पर त्यारी करोंगा इस टैश्ट से कुछ यहा भी तुछ तुड़ा सा सिंग करो कि ठीक यह रहा है अभी तो सर्थ थोड़ा सिंग कर रहे है उसके बाद में भी देखा जाएगा क्या होगा इस चलो बिनित एक था क्या करो एक्यों घ्यूध कर वाद खाय घ्यू थे पर यह रहे हैंगा यह रखायी है अच्छ दुड़ा से तुड़ा गया इस बिनित पाद में ग्या अजिपू प्श्ड़ा स्विक अडिक्रविक लेगार । brother mizakali अइस तुड़ा कंष ए घ्यू